तो एसक्यूएल सर्वर में हम आपके साथ बातचीत करने जा रहे हैं आज data इंपोर्ट करना। data इंपोर्ट में हम बात करेंगे आप कि आप कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं टेक्स्ट की फाइल, कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं सीएसवी की फाइल। तो सबसे पहले सीएसवी फाइल को हम लेते हैं। तो हम एक बार सीएसवी फाइल आपको दिखाते हैं कि कहाँ पर है, तो कैसे यूज करेंगे। राइट क्लिक करके टास्क, टास्क में आपका जो फ्लैट फाइल था, इंपोर्ट फ्लैट फाइल, इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। लेकिन यहाँ हम ब्राउज करते हैं, यहाँ पे आते हैं डॉक्यूमेंट के जगह पे डी ड्राइव में, और यहाँ डी ए ओपन, नेक्स्ट, प्रीव्यू दिख गया, ठीक है सर। देन नेक्स्ट, अपने आप कैसे गिर रहा है? हमने फाइल सेलेक्ट किया ना, हमने यहाँ फाइल सेलेक्ट किया ना सर। मैं बताता हूँ आपको। हाँ, हमने क्या किया, हमने सबसे राइट क्लिक करके यहाँ पे टास्क पे गए, टास्क में हमें दिखा इंपोर्ट फ्लैट फाइल। क्या दिखा? इंपोर्ट फ्लैट फाइल। इस पे क्लिक किया और हम करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हम सेलेक्ट करते हैं अपनी फाइल जो कि है हमारा D T A dot C S V, ठीक है। इसको ओपन करते हैं, यहाँ पे दिख गया। और data स्ट्रीम क्या है हमारा, डीबीओ है या कोई यार डीबीओ है, सही है। data फाइल टेबल का नेम क्या रखना है या यू कैन डिसाइड है। फिर यहाँ पे करते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपके सारे फाइल्स यहाँ पे आ गए, आ गए। फिर यहाँ पे करते हैं नेक्स्ट। अब इसमें बताया जाता है कि ये सारे कॉलम्स है। अब इस कॉलम में प्राइमरी कौन कौन सा है, प्राइमरी की समझते क्या होता है? प्राइमरी की का मतलब ये हुआ यूनिक, मान लीजिए यूनिक एक आईडी जो कि डुप्लीकेट उस कॉलम में नहीं हो सकती। अलाउ नल्स के मतलब कि अगर जिस कॉलम में हमारा ए है, नंबर्स ए है, क्या बोलते हैं, ब्लैंक है, उसको भी अलाउ कर ले। उसके अलावा ए data टाइप्स हो गई, आप यहाँ पे अपनी data टाइप चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट, फिनिश।
ठीक है, और फिनिश होते ही देखिए बड़ी आसानी से बड़ी जल्दी ये आपका हो गया। हो गया, क्लोज कीजिए और इसके अंदर टेबल्स पे जाइए। टेबल्स में यहाँ आ गया D T A, right click, select top thousand, यहाँ पे आपके देखिए क्यूरी रन हो गया और data दिख गया। आपको लगेगा सर फ्लैट बताइए।
हाँ, मैं ये पूछ रहा था पहले जैसे कल आपने किया था और फ्लैट
हाँ, क्योंकि सीएसवी फाइल जो है import data import flat file के थ्रू ही होता है। अब इंपोर्ट फ्लैट फाइल में ऐसा नहीं कि आप जैसे मान लीजिए मैंने ब्राउज किया और ब्राउज करके यहाँ से टीएक्सटी ऑल फाइल कर लेता हूँ और मैंने Excel फाइल सेलेक्ट कर ली, मान लीजिए Excel फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, एस data सेलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद जैसे इसको ओपन किया, यहाँ पे आपके सामने दिख रहा है एस data, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करते ही यहाँ कुछ इस तरह से दिख गया, क्योंकि Excel की फाइल को इसने रीड ही नहीं किया। ये सिर्फ रीड करता है टेक्स्ट फाइल या फिर सीएसवी फाइल। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे आता हूँ और टेक्स्ट फाइल को लेके ओपन करता हूँ और फिर यहाँ पे करता हूँ नेक्स्ट। अब देखिए इसने टेक्स्ट फाइल को रीड कर लिया। टीएक्सटी फाइल है, ये कोई सीएसवी फाइल नहीं है, कौन सा फाइल है? टीएक्सटी फाइल है। और जैसे यहाँ पे आप, हाँ, जैसे हमने नेक्स्ट किया, ये आ गया हमारे पास। तो इसने देखिए आईडी को नंबर ले लिया है, तो आईडी को मैंने यहाँ पे प्राइमरी की कर देता हूँ, मतलब कि यूनिक आईडी। डेट को इसने डेट ले लिया है, ठीक है ना। बाकी सबको मनी लिया हुआ है, मतलब कि पैसा लिया हुआ है, इसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। ऐसी क्वांटिटी जो है स्मॉल इंट है, बाकी ऐसी इसके बारे में समझाऊँगा आपको क्या होता है, मतलब ये जो data टाइप है। फिर नेक्स्ट, फिर फिनिश, और ये देखिए कुछ ही सेकेंड्स में data को लोड कर दिया। अब बोलेंगे कि सर फ्लैट फाइल के, आपने जैसे बताया कि मैं टास्क में इंपोर्ट पे जाता हूँ, अब इंपोर्ट के थ्रू भी आप फ्लैट फाइल ले सकते हैं। आपको इंपोर्ट data पे क्लिक करना है, ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से सिलेक्ट करना है फ्लैट फाइल सोर्स, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ब्राउज लेना है। ब्राउज में आप इसमें नोटपैड की फाइल ले लेते हैं, फिलहाल सीएसवी ले सकते हैं, नोटपैड फिलहाल ले लिया, यहाँ से सीएसवी चेंज करना पड़ेगा आपको, ठीक है।
फिर करते हैं ओपन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डॉट टी एक्स टी आ गया, ए फाइल ए हो गया, कोड पेज हो गया आपका कि बावन पचावन ए एन एस I Latin है। उसके बाद डिलिमिटेड फ्रॉम डिलिमिटेड है, फिक्स विड्थ लेना है या फिर डिलिमिटेड है, तो डिलिमिटेड है। अब यहाँ पे टेक्स्ट क्वालिफायर आपके पास अगर है तो डाल दीजिए यहाँ पे, हाँ, लेकिन यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इसने ले लिया सी आर मतलब कि एंटर और एल एफ मतलब कि टैब, ठीक है ना। हाँ, यहाँ पे header row skip, header row to skip मतलब कितना रो स्किप करना है। होता है कभी कभी हमारा ऊपर से तीन रो जो है वो नहीं है, मतलब data नहीं है, data हमारा चौथे रो से है, तो तीन रो स्किप कर देंगे यहाँ से। फिर इसको कीजिए नेक्स्ट, नेक्स्ट करते ही सारा का सारा data यहाँ पे आपके सामने दिख गया। एक कॉलम्स में आ गई, आप एडवांस में जाएँगे तो इस तरह से आएगा, समझ रहे हैं ना। अब मुझे इसमें से कोई नहीं चाहिए, ऐसा इसलिए किया जाता है कि ताकि आप कोई पर्टिकुलर कॉलम आपको नहीं चाहिए तो उस कॉलम को अपने हिसाब से हटा सकते हैं। तो एडवांस में आते हैं, जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे प्रॉफिट है, डिस्काउंट है, मैं चाहता हूँ डिस्काउंट शो ना हो, तो मैं डिस्काउंट को सेलेक्ट किया और कर दिया डिलीट, ठीक है ना। उसके बाद प्रीव्यू में आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरे पास order, sales value, quantity, profit और डिस्काउंट नहीं है, नहीं है। फिर किया मैंने नेक्स्ट और डेस्टिनेशन चूज किया, तो पता ही है आपको डेस्टिनेशन कैसे चूज करेंगे, एसक्यूएल सर्वर। और यहाँ हमारा ऑथेंटिकेशन यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट और फिर करेंगे नेक्स्ट और फिर करेंगे यहाँ पे फिनिश, ठीक है। और ये इस तरह से चला एंड क्लोज कीजिए, data आपके सामने आ गया। तो इसलिए आप देखेंगे कि जो वेबसाइट वगैरह है या जो बड़े-बड़े software है वो फाइल हमेशा सीएसवी में ही डाउनलोड की जाती है, क्योंकि सीएसवी से data को लोड करना एसक्यूएल में चाहे एक्सएमएल में बड़ी आसान होता है, बहुत ही आसान है, ठीक है ना। इसलिए अगर आपको दिक्कत है तो आप जो है सीएसवी का यूज कर सकते हैं, समझ गए, क्लियर है। फ्लैट फाइल से इंपोर्ट करना थोड़ा इजी है, बहुत कम ऑप्शन है, डेस्टिनेशन वगैरह सेलेक्ट नहीं करना पड़ता है, तो मैं इजी है, मतलब कहने का मतलब नहीं समझे। तो आप इस तरह से data को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अभी तक आपने क्या सीखा, अभी तक आपने सीखा एक डेटाबेस क्रिएट करना और डेटाबेस के अंदर Excel से, नोटपैड से और बाकी चीजों से आप फाइल इंपोर्ट करना सीखे।
और इंपोर्ट करने के लिए सबसे अच्छा है कि उसको सीएसवी में करके और इंपोर्ट करें, ठीक है ना। मैं बताऊंगा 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 वो भी बताऊंगा, चिंता मत कीजिए, आप हड़बड़ा क्यों रहे, ठीक है ना। हाँ, अब हम बात करते हैं कि हम अब जो डेटाबेस हमने क्रिएट किया वो डेटाबेस हम क्यूरी के, इसके क्यूरी के थ्रू कैसे कर सकते हैं, क्यूरी के थ्रू कैसे कर सकते हैं, समझे? आप पूछेंगे क्यूरी के थ्रू क्यों होगा, क्यूरी के थ्रू हम क्यों करेंगे?
हाँ
क्या होता है कि आप मैनुअली तो एक कर लेंगे जब आपको बनाना होगा, लेकिन कई बार क्या होता है कि हमें किसी बटन पे क्लिक करके किसी और जैसे एच टी एम एल से, जैसे कि वीबीए के थ्रू, जैसे कि आपको आ, आ, क्या बोलते हैं एक्सेस के थ्रू, अलग अलग software के थ्रू हमें करना है, तो कैसे करेंगे, समझे? तो यहाँ ऊपर दिख रहा होगा न्यू क्यूरी, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्यूरी को टाइप करने का आ जाएगा, ठीक है ना। और डेटाबेस को क्रिएट करने का सिंपल सा है कि क्रिएट डेटाबेस और डेटाबेस का नाम, जैसे मैंने कर दिया क्यू data, ठीक है। हमने क्या कर दिया, जस्ट क्यू data. अब मैं इसको एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे इसको रन करेंगे, ये देखिए क्या हो गया, कंप्लीटेड सक्सेसफुली हो गया ना। बट यहाँ नहीं दिख रहा है, देखिएगा इसको एक बार रिफ्रेश कीजिए, आ गया क्यू data, समझे? हाँ, मैंने यहाँ पे क्रिएट क्रिएट डेटाबेस, मैंने यहाँ पे क्रिएट data तो इसका कीवर्ड हो गया,
हाँ।
लेकिन इसमें आपका जो है आ, क्या बोलते हैं, जो data है आपका, ये जो डेटाबेस आपका डेटाबेस नाम नाम हो गया, समझे? समझ में आया कि नहीं समझ में आया सर?
हम्म, जी जी। अब जैसे आपने बोला कि data इंपोर्ट करने के लिए कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी लिखेंगे। जैसे यहाँ लिखेंगे कि बल्क इंसर्ट टेबल। अब इसमें क्या है कि मुझे मैं इसलिए बता रहा था क्योंकि मुझे इसमें टेबल बनाना पड़ेगा। क्या क्या बनाना पड़ेगा? एक टेबल बनाना पड़ेगा, क्योंकि टेबल डायरेक्ट नहीं बनेगा। इसलिए मैंने अभी आपको टेबल पढ़ाया नहीं है ना, इसलिए मैं ये चीज आपको अभी नहीं बता रहा हूँ। ठीक है ना? हाँ, टेबल नहीं पढ़ाया इसलिए आपको। जैसे टेबल है नहीं, टेबल नहीं पढ़ाया हमने। हाँ, जैसे यहाँ पे लिखना पड़ता पड़ेगा कि बल्क इंसर्ट यहाँ पे डी टी है, तो यहाँ पे मुझे देना पड़ेगा डीबीओ डीबीओ डॉट। अब यहाँ पे देखिए दिक्कत आ गई, आ, यहाँ पे मुझे डेटाबेस डालना पड़ेगा, कई सारे डेटाबेसेस है ना, मुझे डेटाबेस देना पड़ेगा। आईपीटी data डॉट डीबीओ, data यहाँ पे नाम है ना, जिसे कोई सिलेक्ट शो करते हैं ना। जी जी जी, यहाँ नहीं दिख रहा है, इस फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा, दिख रहा है ना? नहीं नहीं, लास्ट में कुछ नहीं किया था, ये देखिए कुछ नहीं किया था, ये देखिए
सर।
बल्क इंसर्ट आईपीटी data यहाँ पे, और यहाँ पे आता है फ्रॉम। फ्रॉम कहाँ पे, तो सिंगल कोट में अपना आ, ये देना पड़ेगा पाथ, जहाँ का फाइल है हमारा। तो अगर हम यहाँ पे देते हैं डी ड्राइव के अंदर ना, ना डी टी ए, तो ये रहा D T A dot C S V.
D T A dot C S V. अच्छा फ्रॉम फॉर्म हो गया, फ्रॉम लिखना था ना फ्रॉम, ठीक है। अब यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा विथ फॉर्मेट, तो इसमें फॉर्मेट क्या है, format equal to C S V. क्या बोल रहे हैं? हाँ यहाँ पे गलत हो गया वो सर, क्या है ना कि मेरा कीबोर्ड नया आया है और मैं पहले टीवीएस वाला कीबोर्ड यूज करता था, बड़े बड़े बटन थे, समझ गए ना, इसलिए यहाँ पे यहाँ पे हमें देना पड़ेगा field educator equal to comma, ठीक, कॉमा, यहाँ पे आएगा रो इंटरमीडिएटर स्लैश एन, यहाँ पे इक्वल टू स्लैश एन, और
ये टर्मिनेटर
कॉमा के साथ होगा, कॉमा एक तो कॉलम से दूसरे कॉलम के बीच में क्या है, कॉमा ही तो है।
ओके।
हम्म एक मिनट, यहाँ पे इन्वर्टर कॉमा लग गया, सिंगल कोड लिखना है ना यहाँ पे, अब आ गया सही, अब हो गया। अभी format equal to C S V सही है, तो एग्जीक्यूट होना चाहिए था, देखिए हो गया एग्जीक्यूट, हो गया ना सर। तो यहाँ यहाँ पे बल्क इंसर्ट हमने यहाँ, अब यहाँ पे डेटाबेस के साथ देना की जरूरत पड़ा क्योंकि मैंने कई सारे डेटाबेसेस बना रहे हैं इसलिए। अगर आपके पास सर्वर में सिर्फ एक डेटाबेसेस है तो इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। सर आज की रिकॉर्डिंग भी आपको भेज दे रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी दस बजे किसी और।